हेलो एवरिवन आपका स्वागत है आज की वीडियो में कई तुनों बात बैंक निफ्टी के उपर वीडियो बना रहा हूं इसकी वजह यह है कि मैं सिंपल एक ऐसे सेट अप की उपर काम कर रहा था जिससे मैं आने वाले फ्यूचर में लोगों के साथ शेयर कर सको मैंने सेट अगर इस पैटन का ब्रेक आउट होता है तो कि हमें किस तरह के मोमेंट देखने को मिल सकती है इसे में थोड़ा सा नीचे करता हूं अब यह दिखिए हम कुछ लाइंस ड्रॉ करते हैं सबसे पहले हमें जो ब्रेक आउट देखने को मिला था मेजर ब्रेक आउट इस लेवल इसकी हो गई प्लेजर यह लोवर लाइन हो गई यह रेसिन्स हो गया और उसके बार अगर अब यहां और अफ ३रॉप करूं तो देखिए अगर यहां से मार्किट इस लेवल को मानते हैं किया लेवल हो रहाई है हमारा 230 मान लेता है राउंड फिगर में अगर मार्किट 230 के ऊपर 45,230 के ऊपर कि क्लोजिंग हमें दे देता है या यहां पर सस्टेन करता है तो मैं यह मानूँगा कि यह जो फ्लाइक का पैटरन हो रहा है इसका ब्रेक आउट हो गया है और जब इसका ब्रेक आओ रोगा हो तो मार्केट कितने उपर तब जा सकता है कुछ लोग क्या करते कि यह दूरी तक पर नई मार्केट इस दूरी तक नहीं जाएगा मेरे अकॉर्डिंग जो मार्केट जल सकता है वह सिर्फ इतने पॉइंट ही चल सकता है तो मेरे साथ से यह जाएगा 46,070 के आसपास तक तो यानि अगर मार्केट 45,230 के उपर की क्लोजिंग देता है यहां पर सस्टेन करता है तो हमें अगर यह एक रेजिस्टेंस बन रहा है मार्केट में यहां से भी रेजिस्टेंस फवेश हुआ है इस लैवल से हैं यहां से ब्रेंट स्टेंच और एक दालीड आरी है क्उस तरीके से और एक यहां से जा रही है तो market में resistance ही resistance बन रहे है औप site पे तो अभ यहाँ पे अगर बाइंग उपर के तरफ जाती है में इन-lines को वापे डिलीट करता हूँ अब देखिए अगर माइंग आती तो मैंने multiple level आपको दिखा दिये जहां से market reverse हो सकता है तो कल अगर market यह वाला level रखते हैं 45,000 के आसपास और यहीं पर सस्टेन करके थोड़ा तेर सस्टेन करता है तो यहां से नीची आ यह सकता है पर यहां से इ utiliser आलों मांकर मैं सामरा करने करना और आज अगर आज की ट्रेट की बात के तो मैंने आज यहां पर ट्रेड ली थी और उसके बाद मैंने यहां तक का profit वाए कि और मैंने यहां पर जब भी मार्केट गैफ फिल करने आता है तो वहां पर एक resistance बनता है तो मैंने इसी वज़ा से जब market इस level के पास आया तो मैंने अपने profit को book कर लिया था अगर कल market नीचे की side आता है यहाँ कहीं पे इस line के आसपास यहाँ कहीं पे अगर मार्केट नीचे के तरफ gap down open हो जाता है इस line के आसपास तो हम नीचे के sell करने के side पे सोचेंगे क्यों सोचेंगे क्योंकि अगर market नीचे gap up के side open होगा ना तो अभी तक हमें market में तीजी से 500 points का area cover कर सकता है तो अब एक चीज़ देखें यह level है कौन से अगर मैं इस वाली के बारे में बता हूँ तो यह जो निकल के आ रहा है यह निकल के आ रहा है